इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। Spiromant FA Tablet SR Combi-Kit is a combination medicine used in the prevention of asthma. ये अलजी के लक्षणों जैसे कि बहती नाक, बंद नाक, छींक, आखों से पानी आना और congestion या stiffness से राहत देता है। ये वायुमार्क की मानस्पेशियों को रिलेक्स करने में मदद करता है, जिससे वे चौड़ी हो जाती हैं, तथा सास लेना आसान हो जाता है। स्पिरोमोन टैफे टैबलेट सीनियर कोमबिकेट को भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जा सकता है। अधिक फायदे के लिए इसे एक ही समय पर लें। यह सलाह दी जाती है कि अगर आप एकसरसाइज से होने वाले अस्थमा से पीडित हैं, है तो एकसरसाइज करने से दो घंटे पहले इसका सेवन करें। इसे डॉक्टर की सलाह अनुसार लिया जाना चाहिए। डोज और कितनी बार आपको इसकी जरूरत है यह इस बात पर निर्भर करते हैं कि आप इसे किसलिए ले रही हैं। आपका डॉक्टर यह तै करेगा कि आपको अपने लक्षनों में सुधार करने के लिए कितनी आवशकता है। टेबलेट को पानी के साथ साबुत निगल लें। आपको जब तक इस दवा को लेने के दिशानिर देश मिले हों, तब तक इस दवा को लें। इससे अचानक होने वाली सांस की समस्याई ठीक नहीं होती है। इसलिए हमेशा अपने साथ चिकित्सक यह इनहेलर रखें। रोकने के तरीके हो सकते हैं। आम तोर पर आपको इस दवा लेने के दौरान शराब पीने से बचना चाहिए। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको कभी भी लिवर संबंधी गंभीर समस्याई हुई तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। आपके डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी जानना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि इन में से कई इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं, या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं, यदि आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं, तो आपको अ क्लिक करें, धन्यवाद.